प्यारे बच्चों, मैं रिचा बाच्वी अर्थशास की इस कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ उभोक्ता के विवार के सिध्धान के भाग तीन में आपने उभोक्ता का संतुलन पढ़ा मां का नियम मां का फरण पढ़ा और विविवन-प्रकार की वस्तूओं का ध्या किया जो आय प्रभाव और वो प्रितिस्थापन प्रभाव से अलग अलग प्रभावित होती है अब भोगता के विवार की सिध्धान के भाग चार में आप जिन बिंदों का ध्यन करेंगे वो हैं मांग में विस्तार या संकुचन और मांग में वर्दिया कमी बाजार मांग मांग जो उनमें परिवर्तन होगा तो मांग त sabemos कणिवाम् आपवात खातिश्य ट्रॉस्तुष्ट लेखे है कि निपका जाता है मांग जो वक्र है वो यह मानगर बनाया जाता है कि बस्तु की कीमते वभोगता कि आय और अधिमान इत्यादी जो है दिये हुए हो और थात में परिवर्तन नहीं होता है पर यदि उनमें परिवर्तन होगा तो मांग में भी परिवर्तन होगा अब यह जो मांग में परिवर्तन होता है वो दो प्रकार का हो सकता है वो या तो एक ही मांग रेखा पे हो या वो मांग र तो मांग में इस परिवर्तन को हम मांग में विस्तार या संकुचन कहते हैं और यह मांग में परिवर्तन किसके कारण होता है केवल कीमत में परिवर्तन के कारण होता है और आप ये जान लीजिए जो किrahamत में पर peerigosthak diabos होने की वज़ Więchash गोसे स की मं этहीं मांग में विश्तार ये संकुचन होता है इसमें हम कि मांग रेखा में उपर से नीचे या नीचे से ऊपर जाते हैं कीमतों में कमी हुई तो हम ने मांग बढ़ा दी हम उपर से नीचे चले गए हम उपर से नीचे चले गए हम उपर से चले गए हम ने मांग उपर चले गए तो वह किम जो है यह मांग का विस्तार हो गया और यह मांग का संकुचन हो गया यह घटना अल्पकाल की है करकि कम समय में ही जो है केवल कीम कैसी अधारणा है? अल्पकाली, समय अधिक होगा, अगर समय बढ़ेगा, तो अभुकता की आय में भी परवर्तन हो सकता है, उनकी रुचियों, अधिवान मतलग रुचियों में भरवर्तन हो सकता है, और संबंधित वस्तूं, यानि कि जो पिसले अध्याय में आपने इनकी किम्तों में परवर्तन के कारण अगर मांग में व्रद्ध हो जाती विस्तार और संकुचन किम्तों में परवर्तन के कारण होता है, उसमें एकी मांग रिखा पे रहता है, अगर मांग में व्रद्ध या कमी हो जाए, पूरी मांग रिखा हो जाए, उनकी रुचियों म तो मांग में व्रद्धी हो जाए, मांग में व्रद्धी हो जाए, या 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 मांग में व्रद्धी हो या नीचे आ जाती है, उस खिषकने को मामि वर्दिया कमी कहते हैं और यह कब होता है, इसके लिए लंबा समय चाहिए, यह अलपकाल में संभव नहीं है, रुचिया आए, यह सब परिवर्तन के लिए लंबा समय चाहिए, इनके लिए दिरकाल का समय चाहिए, इसलिए यह तो हो गई एक विक्ति की मांग, अभी तक तो जितनी भी आपने मंख्र लिएं यम ऑने नम वहिता यह सुल diarrया की बात किसी ईक भुष्ट की चीमत किसी ईक बश्द पर की मोला एक भुष्टा नहीं करता है अवस्तोंे किसी एक भुष्टों की मोल नाम पर करते हैं किसी व승त के लिए एक जय् tenido एक विश् though की मत पर गाजार मंख किसी भी वस्तु को जब अनेक लोग मांगते हैं या कह सकते हैं कि अनेक व्यक्तियों की मांगों के योग को हम बाजार मांग कह सकते हैं अनेक व्यक्तियों की मांगों के योग को हम बाजार मांग कह सकते हैं अनेक व्यक्तियों की मांगवक्रों के योग को मांगवक्र के यह मांग थी किमत को इस की मत परवर्तन के कारण., इनका यह यह पुरुड़ती रिखार만 थेशिगे उता достиवTurn किमत में एक तो इनकी मांग यह एक बहुती, पुरी बाजारी केहने काताद पर यह है, जैसे मालीजे हम अपना स्वयम का खरीदारी करते हैं तो वह हमारी विक्तिगत मांग हो गई वह पर हम जैसे A, B, C, D, E, All भी मतलब तमाम लोगों की जब ओंभान का जो योग होता है उसी को हम बाजार मांग कहते हैं बाजार मांग का मतलब हुआ विक्तिगत मांगों का योग, विक्तिगत भोगताओं की मांगों का योग, विक्तिगत मांग तालिकाओं का योग, A, B, C, D, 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 विक्तिकत मांग तालिकाओं के योग से जो रेखा बनती है, वो कह सते हैं कि वो बाजार मांग रेखा है। विक्तिकत मांग तालिकाओं के योग से जो रेखा बनी उसको हम बाजार मांग रेखा कह सकते हैं। तो यह आपका हो गया बाजार मांग. अभी तक आपने जो पढ़ा, वो पढ़ा कि मांग की कीमत, मांग का नियम क्या है? मांग का नियम क्या है? मतलब मांग का नियम ये बताता है कि जब कीमतों में परवर्तन होगा तो मांग में परवर्तन होगा ठीक किरना हो इसको जब हम परिवर्तन का हम जघना करते हैं तो हम किसके किस प्रौन समझना पड़ता है? मांग की कीमत लोचफ of का लोच तो कीमत में परिवर्तन से तो मांग में परिवर्तन कितना होगा इसको तो हम मांग की कीमत लोच के अंतरगस पढ़ते हैं। अब यह जो कीमत में पढ़तन से मांग में पढ़तन होगा, वो विभीन वस्तों की प्रकृति के हिसाब से अलग अलग होता है। कुछ वस्तों में कीमत में परिवर्तन से मांग में परिवर्तन जादा हो जाता है। कुछ वस्तों में कीमत में परिवर्तन से मांग में परिवर्तन कम होता है। उस आधार पर मांग कीमत लोच की तमाम परिवर्तन हो जाती है। मात्रा में कितना परिवर्तन हुआ। सूत्रु रूप में कहें तो Elasticity of price is equal to वस्तु की मांग में प्रतिशत परिवर्तन बटे वस्तु की कीमत में प्रतिशत परिवर्तन। इसको हम जड़ा विस्तार से ऐसे ही कह सकते हैं कि delta q upon q into 100 delta p upon p into 100 तो वस्तु की मां में प्रतिशत परिवर्तन वस्तु की मां में प्रतिशत परिवर्तन कैसे गात करते मां की मात्रा में प्रतिशत परिवर्तन बटे पूर की मात्रा और कीमत में प्रतिशत परिवर्तन इन का इनका इप्रतिफा गात करते है . थीकुत अब जैसे मान ली जिए worth it, हाँ तीन स्थित्य याइं हो सकती जैसे मान ली जिए किसी वास्त्य की कीमत में 10 परिवर्तन हो और उसकी मांग में 20 परिवर्तन हो तो मांग की लोच कितनी आएगे? मांग की लोच आएगी दो, आएगी किनी आएगी? अब इसको हल करिये, दो आएगी. अब अगर मान लिजे किसी की कीमत में 10 परतिशत परिवर्तन हो और उसकी मांग की मात्रा में 10 परतिशत परिवर्तन हो तो कितना होगा एक अगर मान लिजे किसी की कीमत में चालिस प्रतिशत परिवर्तन हो पर उसकी मांगी गई मात्रा में केवल बीस प्रतिशत परिवर्तन हो तो आएगा 0.5 अगर किसी वस्त की कीमत में दस प्रतिशत का परिवर्तन होता है पर उसकी मांगी गई मात्रा में बीस प्रतिशत का परिवर्तन होता है तो जो उसका हल आएगा प्रतिशत पर जो आएगा वो दो आएगा दो एक से अधिक कुछ भी आए तो इसका मतलब है कीमत में प्रतिशत परिवर्तन की तुलना में मांग में परिवर्तन अधिक हुआ है, अर्थात मांग की जो लोच है, मांग में जो परिवर्तन है, वो क्या है? एकाई से अधिक, एकाई से अधिक, एकाई से अधिक, कीमतों में परिवर्तन की तुलना में मांग में परिवर्तन अधिक होने पर मा मां की लोज क्या एकाई से अधिक, कीमितों में परिवर्तन की तुल्ला में मां में ठीक उतना ही परिवर्तन हो तो मां की लोज क्या है एकाई के बराबर और तेसरे इस्थिती में अगर गीमतों में प्रटिश्यत परिवर्तन से इन जो भीग में तृटिश्य परिवर्तन उसे मांगी गई गई मात्रा निया जो भी तृटिश्यत परिवर्तन बोलत कम… परिवर्तन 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 पर वो एकाई से अधिक हो सकता है, एकाई के बराबर हो सकता है, या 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 एकाई के मा में परवतन होता जाए, इसको Marshall कहते है Anant, अब यह जो शिर्णिया जितनी भी है, यह जो इनका गड़तीय रूप दिया है Anant, Elasticity is greater than one, Elasticity is equal to one, Elasticity is less than one and Elasticity is equal to zero, यह सब किसने थोरी दिया है यह जो इसको नाम दिया है, Professor Marshall ने दिया है, Okay, so Marshall ने इनको Anant and Elasticity is greater than one, Elasticity is equal to one, Elasticity is less than one and Elasticity is equal to zero, यह जो नाम दिया है तो इस तरह से हम देखने है कि कीमतों में पर्तिशत परिवर्तन से, जो मांग में मतिशत परिवर्तन होता है उसके आधार पर मांग की लोच इकाई से अधिक, इकाई से कम, इकाई के बराबर हो स कि मांग की लोच यह तो शुन्य भी हो सकती बेलोच हो सकती वैसे कालपनी किस्थिति है पूर्तिया बेलोच दार्मांग और पूर्तिया लोच दार्मांग यह दोनों कालपनी किस्थितिया है पर आपको कालपना का उधारा सामने रखे जाती वहां तक पहुचने का एक सिर इन सिरे किस्थितियों के बीच में मांग की लोच इस प्रकार की होती है। मांग की लोच की विभिन शणिया देख ली अब हम इनको चित्रद्वारा समझने का प्रयास करेंगे और इस परस्ट रूप से जैसे हमने सबसे पहले देखा था कि कीमतों में प्रतिशत परिवर्तन की तुलना में मांग में परिवर्तन अधिक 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 कीमतों की तुलना में मांग में परिवर्तन हो गया तो उसी का एक चित्र की रूप में देख सकते हैं कीमत में इतना परिवर्तन मांगी गई मात्रा में कितना परिवर्कन हो गया तक कि में ना में तुलना में धिक बडि कीमतों की तुलना में मांगी तुलना में अथिक बडिय। यह मत्रा में अथिक क कहते है. अब यह है क्यों डिकर दिकर आदिकर के सब्angeवी ओहते है. एलास्टिसिती से लाइस्तिस्टी और मां कि लोझ यहां घजती है. हम आपको प्रारम भी बताया था कि लोच असल में विबिन वस्तूओं के लिए अलग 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 होता है आवर्टाजी में परिवार्तना आता है और उनकी माः में परिवार्तन हो घाता है, यसे वार गेरा、 इस दावर के था महता रहता है, बुछ अईका फ़िर्चाैजमिन कर इक था कारों को ना होता है , तो एकक्ता ब Extraा पर दस लाग की कार उसमें 25 जार देखा जाए तो बहुत थोड़ा है पर उस 20 जार के लिए या कभी-कभी इंसरेंस फ्री कर देते हैं तो इस तरह की 10-20 जार रुपे के खचे पर भी उसकी मावी बहुत बढ़ोत्री हो जाती ऐसा क्यों कि वह विलासिता की वस्तु और विला क्या सकते हैं कि कूलर है उसको भी माप आराम दायक वस्तु कह सकते हैं जिससे आपको आराम मिल दे आराम मिल दे आराम दायक वस्तु की जो मांग की लोच होती उसकी प्रकृति क्या होती हो इकाई के बराबर होती मिलाब कीमतों में परिवर्तन के ठीक अनुपात में मांग इसा लोच ता किमतों मालिजे इतनी कमी होए और वाहम में ठीक उतनी ही बऌट्री होगे गिमतों में ठीक उतनी ही बड़ोत्री होगे, तोफिकए इसी किमतों उतनी ही जिससे भी आराम मिले, वो आराम दायक वस्तुवे, जिससे आप कारी को सरलता से कर सकें, तो वो आराम दायक वस्तुवे, उसके अलावा, अक्तिसे प्रकार की वस्तुवे होती है, अनिवारे वस्तुवे, अनिवारे वस्तुवे हमारे भोजन है, वो अनिवारे वस्तुवे, था उनिवारे वस्तु निला है दिसकी मां की अत्रफी बां। इसलिए भेलो चूरती है, कि माही जायतफी या किमते बढ़े या कम हो पर नहीं कÈ मुछ को भी घटा बढ़ा है, या तक वह उंकी मा Mooո हम कीमते कॉम होने वहendeu कीमते उस्ता होगने, चीमते कम हो जाएंगी तो येही नहीं किमते का एंम आज अधी कर झांगी अर्जित कर सकते तो एक गरीब से निर्धन से निर्धन वेक्ती भी अपने भूख को छुदा को शांते करने के लिए अपने गेहु खरीदे गई रोटिया खाए गई तो कहने का मतलब है कि अनिवार वस्तू की प्रक्ति ही होती है कि इनमे कीमतों में बहुत परिवर्तन हो ज मतलब कीमतों की तुलना में की मांग में कम परिवर्तन होता है यह होगी अनिवार वस्तू है अब आपने समझ लिया कि किस प्रकार से मांग की लोच वस्तू के अधार पर पदलती रहती है तो अलग अलग सीरे की स्थिती भी हमने आपको बताई थी एक स्थिती हो सकती है कि कीमत में कोई परवर्तन ना हो और मांग कभी यहां कभी यहां कभी यहां कभी यहां यह कहने का मतलब ही है की परिवर्तित होती है और एक इस्तिति यह भी हो सकती की कीमत में कीमतों में परिवर्तन हो और मांग में कोई परिवर्तन ना हो यह भी इस्तिती हो सकती है, कि इम तो बड़ रही है, घट रही है, पर मांग में कोई परवर्तन नहीं हो रहा है, तो ऐसी जो मांग है, वो क्या कलाएगी? बे लोच मांग, यह तो पूरता बे लोच दा, और यह पूरता लोच दा, इसको तो आप जानते हैं, इकाई से अधि ऊज़ी है, यह थिता है, धिपन बंदु गोच मांग को त kommen के बाइख देते सकते हैं तो मांग में भाच को थे एकाई मत्ति है, ज़ा है, अगर देते हैं तो मांग की जोच क्या होगी, इकाई से अधिछ रही हैं यह, वामंग को पूरता थीज़ी अशरी मांग की लोज अनन्त होगी, और मांग की लोज जहां एक सक्ष्कों इसपर्ष कर रही है, वहां मांग की लोज शुन्य होगी, अठात, एक ही मांग रेखाव के विभिन्न बिंदों पर मांग की लोज भिन्न भिन्न होती है, concept clear? Okay? कि मांग की लोज निटायद करने वाली कारक मां की की लोज को विभिन्नी हो निटायत के हैं वस्तु की प्रकती वहा पीछे पढ़ फ्रकति वेस्तु की रसे वहां पर है, वस्तु जह है विलास्तावाली है अराम-da-yak- Cheryl or कौनसी है अनिवार है तो विलास्ता की है आराम दायक है या अनिवार है तो विलास्ता की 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 है त अगर वस्तु के अनेक प्रियोग है तो भी मांग की लोच अधिक लोजदार होगी क्यों क्यों क्योंकि हम कीमतों में परिवर्तन होने पर यह कीमतों में व्रद्धी होने पर उनके अनेक प्रियोग कम कर देंगे कीमतों में कमी होने पर अनेक प्रियोग बढ़ा देंगे तो इस तरह से मां की लोच अधिक लोज़ार होगी, वस्तु के प्रयोक को अस्थगित किया जा सकता है, जाहिर से बात, अगर किसी वस्तु के प्रयोक को अस्थगित कर सकते हैं, तो मां की मांता घट जाएगी, अगर हम अस्थगित नहीं कर सकते हैं, तो इस्तिति दूसरी हो सकत गुर्ष बहरों कर wagon के में ईगले उवर्ण बहले उंगी यह जिए लगत प्रह इन्हेताई कर शे खेंट जी बहुत ही जगे होएवे भांट Même हने रहा है में ढगा है थे सन्योगत्र कर शेयते हैं और कमी होई सब्सटों कर दोच दोच बहुती है बे लोचदार होती है और समय का प्रभाव समय अगर कम है तो लोच भी कम होगा अधिक है तो क्या होगा लोच अधिक समय अधिक तो लोच अधिक समय कम तो लोच अधिक तो यह हो गई मां की कीमत लोच को निधायत करने वाले कारत अब आईये मां की कीमत लोच तथा कुल्वे किसी वस्तु की कीमत में परिवर्तन होने पर उस पर किया जाने वाला कुल्वे भी परिवर्तित हो जाता है यह परि इतातम आझ की मुल्या लोच पर निरभर करेगा, अठातम वेढ़ दोरा भी, उस पर किया चाहिएगा अधर पर गाता है, वेढ़ कर सके मांकी लोच पर इकाई से अधिके, याम हर्दी के बराबर है। देखिए, जैसे कीमत चार उपय थिया, दो हो गई, मांगी गई माता सौ से तीन सो कर दिया, और इसका मतलब है कुल्वय बढ़ गई आप इसी तरह देखिए कीमत फिर घटी, इनोंने 100 इकाया मांग थिया, दो सो मांगने लगे, वे उतन ही रहा, कीमत में चार से दो हुए, इनोंने 100 इकाया मांग थिया, और जो कुल्वय हो गट गट गया, देखिए, तीनों ही स्थितियों में कीमतों में कमी हुई है, तीनों ही स्थितियों में उन्होंने मांगी गई मात्राइं बढ़ाई हैं, पर वे क्या हुआ है, फरक फरक हुआ है, अलग अलग हुआ, कुल् मांगी गई मात्रा में प्रतिष्छत परिवर्तन जादा है, कम है या बराबर है, इस पर डिपेंड़ है, यही हम आपको पीछे जब सूत्र बताया था तो भी हमने इहीं बताई थी और इसी को कुल वे के द्वाराई इनो ने यहां पर इबताया है, तो कीमतोव में प्रतिष्छवत परिवर्तन कीमतों में तो मांगी गई मात्रा में प्रतिष्छववर्तन अगर अधिकंद लगाई मात्रा cricket गईникомती अधिया होगी यही जफिदो जदुगनी जदब प्मांगी होगी, किमते आधी हुई तो इसलिए कोलवे कम हो गया तो कहने कातात पर यह है कि किमतों में प्रतिशत परवर्दन से अगर मांगी गई मात्रा में प्रतिशत परवर्दन कम है तो मांगी लोज क्या होगी बेलोज या एकाई से कम यह क्या होगी elasticity is equal to one और यह क्या होगी elasticity is greater than one समझ गी तो कुल वैद्वारा भी हम इस परकार से चान सकते अब हाए हम मांग की लोच की अपरवाद पर अभी हमने आपको बताया की मांग रेखा पर एक मांग रेखा पर यहां क्या होगा sorry मतलब एक ही मांग रेखा पर मध्धिबिंदु में मांग की लोच इकाई के बराबर मध्धिबिंदु के उपर मांग की लोच इकाई से अधिक और मध्धिबिंदु के नीचे मांग की लोच इकाई से कम होती है अभी बताया पर इसका एक अपवाद भी है इसका अपवाद यह है कि ऐसे मांगवक्र जिनके प्रितेग बिंदु अर्थात कीमत पर मुले लोच इकाई के बराबर होती है को गडित में आयताकार अतिपरवलय कहा जाता है अतिपरवलय कहा है जहां मांकी लोच हर जगह क्या होती है इकाई के बराबर प्रतीक बिंदु पर मांकी लोच इकाई के बराबर होती है ऐसे मांकी लोच इकाई के बराबर होती है उस वह है मांकी लोच का अपवाद तो वैसे तो मांकी लोच का यह वास्तिविक अपवाद ह यह विए को अब को यह निद को हम सब को सारी और गों कि अनन्ठ एप शुन्य के बराबर मां की वोच बताई थि वह एक परकार से मां की वोच का 받 ही है, क्योंकि यहां कि अमित पॉरिकलय खूम् retम मां की वूछ रिखभ्म तो इसमें भी सब्धगा शुन्य ही है, तो यह भी एक प्रकार के अपवाद है, पर एक वास्तवी पवाद हम एक कह सकते हैं, यह मां की लोज जो आयताकारती परवले रेखा होती है, वो मां की लोज उसके प्त्ती बिंद पर इकाई के बराबर होती है, ठीक? अब आज यह आपका अध्याय समाप्त होता है, चारो भाग इसके समाप्त किया चुके हैं, ग्रह कारी के रूप में आप में मांवे विस्तार्या, संकुचर्वा मां में ब्रद्य और कमी में अंतर इस्पष्ट कीजे, बाजार मांग वक्र बनाएए, मांग की लोज का सूत्र